ओम गण श्री महागणेशाय नमः। Radhe Radhe Dosto, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, शनिवार का दिन शनि देव और बजरंगबली को समर्पित होता है। शनिवार के दिन बजरंगबली और शनिदेव का विशेष रूप से पूजन किया जाता है। मान्यता है शनिवार के दिन बजरंगबली का पूजन करने से बजरंगबली अपने भक्तों के सभी कष्टों को दूर करते हैं। साथ ही शनिदेव से संबंधित दोषों से भी राहत मिलती है। शनिदेव कर्मफल दाता है। शनिवार के दिन शनिदेव का पूजन करने से शनिदेव से संबंधित दोषों से राहत मिलती है। जीवन में चली आ रही समस्याएं दूर हो जाती हैं। दोस्तों, शनिवार के दिन को बजरंगबली और शनिदेव के पूजन के साथ ही उपाय करने के लिए भी बहुत ही शुभ माना जाता है। हमारे धर्मशास्त्रों के अनुसार शनिवार के दिन किए गए उपाय अन्य दिनों की अपेक्षा बहुत ही जल्दी अपना असर दिखाते हैं और सिद्ध हो जाते हैं। आपने देखा होगा कि हमारे बड़े बुजुर्ग भी अगर बच्चे को नजर भी लग जाती है तो वह भी शनिवार के दिन ही उतारी जाती है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको शनिवार के दिन करने वाले कुछ बहुत ही आसान और असरकारक उपाय बताने जा रहे हैं। इन उपायों को करने से घर में नकारात्मक ऊर्जा प्रवेश नहीं कर पाती, घर परिवार को किसी की बुरी नजर नहीं लगती, कार्यों में आ रही रुकावट दूर होती है, कार्यों में सफलता मिलती है और घर में खुशियां आती हैं। साथ ही धन में बरकत होती है। धन पर अगर किसी की रोक टोक लगी होती है तो वह भी दूर हो जाती है। इसके साथ ही शनि देव से संबंधित दोषों से भी राहत मिलती है। दोस्तों, उपाय सही प्रकार से करने के लिए आप इस वीडियो को एंड तक अवश्य ही देखें। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को भी जरूर दबाएं, जिससे हमारी सभी नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको फ्री में सबसे पहले मिल पाए। तो आइए दोस्तों, जानते हैं शनिवार के दिन करने वाले कुछ बहुत ही असरकारक उपायों के बारे में। दोस्तों, आज हम आपको जो उपाय बताने जा रहे हैं यह उपाय आपको नमक से करने हैं। नमक खाने के स्वाद को तो बढ़ाता ही है, साथ ही यह किस्मत के लिए भी फायदेमंद होता है। नमक के आसान से उपाय हर समस्या को खत्म कर सकते हैं। नमक नकारात्मक ऊर्जा को नष्ट करता है, साथ ही सकारात्मक ऊर्जा को अपनी तरफ आकर्षित भी करता है। नमक के आसान से यह उपाय करने से घर में सुख समृद्धि बनी रहती है। दोस्तों, बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो अपने दाम्पत्य जीवन में खुश नहीं रहते। आए दिन घर में किसी न किसी बात को लेकर कलेश रहती है, पति पत्नी में अनबन बनी रहती है। इस समस्या को दूर करने के लिए आप शनिवार के दिन एक कांच की कटोरी लें। कांच की कटोरी हो, ग्लास हो या कोई भी कांच का बर्तन हो, आप ले सकते हैं।
कांच का बर्तन लेने के बाद अब आप इसमें साबुत जो डली वाला नमक आता है, आप वह नमक इस कटोरी में रख दीजिए और इस कटोरी को आप अपने बेडरूम में रख दीजिए। आप इसे बेडरूम में कहीं पर भी रख सकते हैं, लेकिन ध्यान रखें बंद अलमारी में ना रखें। आपको यह कटोरी खुले में रखनी है। दोस्तों, साधारण सी दिखने वाली नमक की यह कटोरी आपके बेडरूम में मौजूद सारी नकारात्मक ऊर्जा को अपने अंदर खींच लेगी। नकारात्मक ऊर्जा ही वह वजह होती है जिससे मन अशांत रहता है, आपसी लड़ाई झगड़े होते हैं, प्रेम कम होता चला जाता है, आपस में अनबन बनी रहती है, वैवाहिक जीवन मधुर नहीं रहता। दोस्तों, जब नमक की यह कटोरी आपके बेडरूम में से नकारात्मक ऊर्जा को अपने अंदर खींच लेगी, तब आपके बेडरूम में सकारात्मक ऊर्जा का संचार होगा, जिससे आपका मन शांत रहेगा, जिससे आप पॉजिटिव रहेंगे, आपकी सोच, आपकी बातें पॉजिटिव रहेंगी, आप खुश रहेंगे और आपका वैवाहिक जीवन भी सुखमय बनेगा। दोस्तों, यह नमक आपको एक महीने बाद बदलना है। पुराने नमक को आप किसी कागज में या पॉलीथिन में रखकर अपने घर से बाहर फेंक दें और नया नमक इस कटोरी में भर दें। अगर समस्या ज़्यादा है तो आप यह नमक अगले शनिवार को ही बदल दें। ध्यान रखें, आप जब भी नमक बदलें तो शनिवार के दिन ही बदलें। दोस्तों, अगर आपके परिवार में कोई व्यक्ति ऐसा है जो लगातार बीमार रहता है या फिर कोई ना कोई समस्या उस व्यक्ति को बनी रहती है, कभी नजर लग जाती है, कभी कोई बीमारी हो जाती है, या कोई ऐसा व्यक्ति है जिसका कार्य कभी बनता ही नहीं है, हर कार्य में असफलता ही मिलती है, तो इस समस्या को दूर करने के लिए आप एक कांच के बर्तन में साबुत डेली वाला नमक रखें और इस नमक के बर्तन को आप उस बीमार व्यक्ति के सिरहाने रख दें। अगर वह व्यक्ति किसी बेड या चारपाई पर सोते हैं जहां सिरहाने नीचे रखने की जगह हो, तो आप उनके तकिए के ठीक नीचे जमीन पर इस बर्तन को रख दें। जगह ना हो तो आप उस व्यक्ति के सिरहाने बेड के साइड में या फिर बेड के पीछे की तरफ भी इस बर्तन को रख सकते हैं। दोस्तों, इस नमक के बर्तन को आपको उस व्यक्ति के सिरहाने हमेशा रखे रहने देना है। जब नेक्स्ट सैटरडे आए तब आप इस नमक को बदल दें और पुराने नमक को टॉयलेट में डालकर फ्लश कर दें और फिर से नया नमक भरकर इस बर्तन को उस व्यक्ति के सिरहाने रख दें। दोस्तों, इस उपाय को करने से आप देखेंगे कि उस व्यक्ति की सेहत में धीरे-धीरे सुधार होने लगेगा।
उस व्यक्ति के ऊपर जो भी नकारात्मक ऊर्जा होगी वह इस नमक में चली जाएगी। यह नमक सभी नकारात्मक ऊर्जा को अपने अंदर खींच लेगा और व्यक्ति को पॉजिटिविटी का एहसास होगा। इस उपाय को करने से सेहत में तो सुधार होगा ही, साथ ही भाग्य भी साथ देने लगेगा। कार्यों में आ रही रुकावट दूर होंगी और सफलता मिलेगी। दोस्तों, शनिदेव की कृपा प्राप्त करने के लिए, शनिदेव को प्रसन्न करने के लिए एक बात का भी विशेष ध्यान रखें। जब भी खाना खाते समय दाल या सब्जी में नमक कम लगे तो आप ऊपर से सफ़ेद नमक, जो सादा नमक होता है, वह दाल सब्जी में ना डालें। जब भी खाने में नमक कम हो तो ऊपर से सदैव काला नमक ही आप खाने में मिलाएं। ऐसा करने से शनि, चंद्र और मंगल का दुष्प्रभाव नहीं होगा। नमक की इस छोटी सी बात को आप अपना नियम बना लें और हमेशा इसका ध्यान रखें। ऐसा करने से शनि दोष से भी राहत मिलती है। दोस्तों, अगर आपके घर में बहुत ही धन की हानि होती है, यानी कि आपके घर में धन आता तो है लेकिन बेफिजूल की चीज़ों में खर्च हो जाता है, जैसे कि रुपया आते ही कोई ना कोई बीमार पड़ जाता है, इलेक्ट्रिक कोई प्रोडक्ट है जो खराब हो जाता है, कोई ऐसा काम निकल आता है जिसमें बेफिजूल में धन खर्च हो जाता है, या आपके काम में बरकत नहीं हो रही, घर में बरकत नहीं होती, व्यापार अच्छा नहीं चल रहा है, घर में आलस्य रहता है, लड़ाई झगड़े रहते हैं, बहुत तनाव रहता है। इन सब समस्याओं को दूर करने के लिए दोस्तों आप नमक का ये आसान सा उपाय अवश्य ही करें। इस उपाय को आपको काले नमक से करना है। उपाय करने के लिए काले नमक की, जो साबुत काला नमक होता है, उसकी आप गिनकर सात डेलियां ले लें। अब इन डेलियों को आप लाल रंग के कपड़े में बांध लें और एक पोटली तैयार कर लें। अब इस पोटली को आप अपने घर के मुख्य दरवाजे पर टांग दें। अगर व्यापार में घाटा चल रहा है, व्यापार में दिक्कत आ रही है, आपका कोई ऑफिस है, वहाँ आपको समस्या है, तो आप इस नमक को अपने व्यापार या फिर ऑफिस के मुख्य दरवाजे पर टांग दें। आप इस नमक की पोटली को अपने घर के मुख्य द्वार के बाहर या अंदर अपनी सुविधा अनुसार किसी भी जगह टांग सकते हैं। अगर यह टांगने में आपको और लगे तो आप इसके ऊपर एक बंधनवार लटका दें। दोस्तों, मान्यताओं के अनुसार नमक की इस तरह पोटली बनाकर घर के मुख्य द्वार या व्यापार स्थल के मुख्य द्वार पर लटकाने से घर व्यापार स्थल पर कोई भी नकारात्मक ऊर्जा प्रवेश नहीं कर पाती। इस पोटली की वजह से घर की तरफ सकारात्मक ऊर्जा आकर्षित होती है, जिससे घर में लड़ाई झगड़े होना बंद हो जाते हैं। नकारात्मक ऊर्जा नष्ट हो जाती है और घर में खुशहाली आती है। घर में धन की हानि होना बंद हो जाती है। व्यर्थ की चीजों में घर धन खर्च नहीं होता और धन में बरकत होती है।
व्यापार स्थल पर यह पोटली लटकाने से व्यापार पर किसी की बुरी नजर नहीं लगती, व्यापार में बढ़ोतरी होती है। व्यापार स्थल पर जो भी नकारात्मक ऊर्जा होती है वह नष्ट हो जाती है। इससे व्यापार में दिन दूनी रात चौगुनी तरक्की होती है। मान्यता है इस पोटली को मुख्य द्वार पर लटकाने से घर और व्यापार स्थल पर कोई भी बुरी शक्ति प्रवेश नहीं कर पाती। साधारण सी दिखने वाली यह पोटली परिवार के सदस्यों की और रुपए पैसे की बुरी नजर से भी बचाव करती है। दोस्तों, इस नमक को आप एक महीने बाद शनिवार के दिन ही बदलें। अगर समस्या ज़्यादा है तो शुरुआती तीन शनिवार आप इस नमक को बदलें और फिर एक महीने बाद इस नमक को बदलना शुरू करें। पुराने नमक को आप टॉयलेट में डालकर फ्लश कर दें। दोस्तों, शनिवार के दिन नमक के यह आसान से उपाय अवश्य करें और इनसे लाभ प्राप्त करें। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ लाइक करें, हमारे इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और रिश्तेदारों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें जिससे वह भी इसका लाभ उठा सकें। हमारी और भी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching. Radhe Radhe.